अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का वीडियो बहुत अहम होने वाला है। जो लोग भी इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे उनको बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिलेगी। इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं जैसे कि visa stamping होने, जिस दिन visa stamping होता है तो उसके स्टंपिंग के कितने दिन के बाद या कितने टाइम के बाद आपका visa जो है online show होने लगता है। इसके बारे में बहुत सारे सवाल आ रहे थे, तो इसका जवाब इस, इस वीडियो में दूंगा। लेकिन बहुत सारे सवाल लोग ये भी सवाल कर रहे हैं कि मेरा visa stump हो गया है लेकिन मेरा इमिग्रे हमारा जो इमिग्रेशन नहीं हुआ है और मेरा medical expire हो गया, तो क्या मेरा इमिग्रेशन होगा या नहीं होगा? तो इसका भी जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए फिर टॉपिक पे आता है। बहुत छोटा सा टॉपिक है, जैसे कि visa stamping होने के कितने दिन के बाद आपका visa online show करेगा नेट पे, अगर आप चेक करेंगे passport नंबर से तो। तो अगर आप लोग passport नंबर से अपना passport नहीं चेक कर पाते हैं तो सारा लिस्ट मैंने नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, हर एक वीडियो का लिंक है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, जिस दिन आपका visa stump होता है, जिस टाइम होता है, जिस भी वक्त, उस एक सेकंड भी नहीं लगेगा, आपका नेट पे online show कर देगा, ठीक है। क्योंकि ये सारा ऑनलाइन सिस्टम होता है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती। जिस जितने भी ऑनलाइन सिस्टम वाले काम होते हैं वो तुरंत के तुरंत शो कर देते हैं, उसके लिए इंतज़ार नहीं करना पड़ता है, ठीक है। तो बहुत सारे एजेंट आप लोगों को बहलाते होंगे, फुसलाते होंगे, बताते होंगे कि नहीं दो तीन दिन के बाद अपडेट होगा, आपका visa stump हो गया है, दो तीन दिन के बाद अपडेट होगा। तो ऐसा कुछ नहीं है। जिस वक्त भी आपका अपडेट होगा, आप दो मिनट के बाद, एक मिनट के बाद, दस सेकंड के बाद भी अगर चेक करेंगे ऑनलाइन तो नेट पे आपका visa stamping online show कर देगा, ताकि आपको भी अच्छे से पता हो जाए इस बात का। इसके अलावा बहुत सारे लोग सवाल कर रहे थे कि मेडिकल मेरा एक्सपायर हो गया है, visa हमारा लग गया है, इमिग्रेशन अभी बाकी है, तो क्या इसके लिए मेडिकल की ज़रूरत पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी। तो मेरे भाई, मैंने बहुत सारे वीडियो बना बता दिया है कि इमिग्रेशन के लिए आपको मेडिकल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेडिकल का काम बस visa stamping के लिए होता है। आपका visa stamping हो गया, मेडिकल को उठाकर कूड़े में फेंक दिया जाता है, इसका कोई वैल्यू नहीं होता है, ना ही स-, इन सऊदी में, ना ही इंडिया में। सऊदी में भी इसका कोई काम नहीं है। सऊदी में भी आप जाएंगे तो कोई नहीं पूछेगा कि आप फिट होकर आए हो या फिर अनफिट होकर आए हो, इस कोई नहीं पूछने वाला, ना ही कोई वहाँ पे सऊदी में भी कोई चेक वगैरह करता है, कुछ नहीं है, ठीक है। तो इमिग्रेशन से पहले अगर आपका medical expire हो भी जाता है तो भी उसका कोई दखल नहीं है, आपका कोई काम नहीं रुकने वाला है, आपका सब काम हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं कि मेरा medical expire हो गया है तो, तो एयरपोर्ट से वापस कर दिए जाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। medical expire हो गया फिर भी आप जाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि उसका जो काम होता है, एक्चुअल जो काम होता है वो visa stamping के लिए होता है।
मेडिकल का मेडिकल इसीलिए कराया जाता है visa stamping करवाने के लिए, ना कि किसी और काम के लिए यूज में उसको लिया जाता है। इसीलिए आपको कोई भी चीज़ की घबराने की ज़रूरत नहीं है। और भी कोई भी दिक्कत हो, कोई भी परेशानी हो तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। टाइम मिलेगा तो मैं आपका कमेंट का जवाब दे दूंगा। अगर आपको जल्दी जवाब चाहिए, जल्दी जानकारी चाहिए तो हमारे whatsapp ग्रुप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, आप वहां से भी ज्वाइन होकर डायरेक्टली हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, डायरेक्टली पर्सनली भी हमसे मैसेज कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। इसीलिए मैं अपने हर वीडियो में whatsapp ग्रुप का लिंक देता हूं ताकि जो लोगों को भी दिक्कत हो, जिन लोगों को भी परेशानी हो, वो डायरेक्ट व्हाट्सएप पे हमारे ग्रुप में आकर ज्वाइन होकर हमसे भी पर्सनली भी मैसेज कर सकते हैं और ग्रुप में भी मैसेज छोड़ सकते हैं। अगर मेरी नज़र उस पर पड़ी तो मैं जवाब दे दूंगा, नहीं तो कोई ना कोई आपके उस सवालों का जवाब ज़रूर दे देगा। लेकिन अगर आप हमारे वीडियो को लाइक करके स्क्रीनशॉट भेजेंगे तो सबसे पहले मैं सारा काम छोड़ के आपके सवालों का जवाब ज़रूर देने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो फिलहाल के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त, दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।